हेलो बच्चों।
तो कैसे हैं आप लोग? आई होप आप सब लोग अच्छे होंगे और मैं भी हूँ एकदम भन्नाट। इनइक्वालिटीज पे आज हमारा थर्ड लेक्चर है। अभी तक के सफर में हमने इनइक्वालिटीज के बेसिक्स क्लियर कर लिए और लास्ट लेक्चर में हमने इनइक्वालिटीज को सोल्व कैसे किया जाता है सारे स्टेप्स हम लोगों ने देख लिए हैं। एक बार स्क्रीन पे फिर से आपके सामने सारे स्टेप्स मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूं। पहला स्टेप क्या था? लीनियर फैक्टर्स बनाने की कोशिश करनी होती है लेफ्ट हैंड साइड में और जीरो बनाने की कोशिश करनी होती है राइट हैंड साइड में। क्रिटिकल पॉइंट्स निकालने होते हैं हर लीनियर फैक्टर के, फिर उनको रियल नंबर लाइन पे प्लॉट करना होता है। रियल नंबर लाइन पे जब क्रिटिकल पॉइंट्स को प्लॉट करते हैं तो रियल नंबर लाइन डिवाइड हो जाती है कुछ पार्ट्स में। यहां पे देखिए रियल नंबर लाइन के तीन पार्ट बने थे। कौन सा पार्ट, मतलब वो x जो इस पार्ट पे लाई कर रहे हैं वो इसको सेटिस्फाई करेंगे या नहीं करेंगे, फिर हमको ये चेक करना होता है। और कौन सा रीजन, कौन सा पार्ट इस नंबर लाइन का हमारा आंसर होगा, कौन सा नहीं होगा, वो हमें जब मालूम चल जाता है फिर हम हमारा जो इंटरवल, जो वैल्यूज ऑफ एक्स हैं जो इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई कर रही होती हैं वो हम लिख देते हैं और इनइक्वालिटी सॉल्व हो जाती है। ठीक है, तो आई होप ये प्रोसीजर एकदम क्लियर होगा आपको। मूव करते हैं हम आ, आगे कुछ और प्रॉब्लम्स के ऊपर। इनइक्वालिटीज को क्लियर करना है तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की प्रॉब्लम्स को करना पड़ेगा। अगर आप जितने तरीके की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करेंगे तो इनइक्वालिटीज पे उतनी ही कमांड आपकी बनेगी। तो लास्ट क्लास में, लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि भाई लेफ्ट हैंड साइड में लीनियर फैक्टर हो, राइट हैंड साइड में जीरो हो, क्रिटिकल पॉइंट्स निकालेंगे, नंबर लाइन पे प्लॉट करेंगे और उसके बाद अपना सोल्यूशन निकाल लेंगे हम लोग। तो आपके सामने स्क्रीन पे एक और इनइक्वालिटी है, चलिए इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करते हैं। ठीक है ना, यहाँ पे देखिए राइट हैंड साइड में जीरो नहीं है और लेफ्ट हैंड साइड में भी लीनियर फैक्टर्स नहीं है। तो यार अपने को राइट हैंड साइड में जीरो अगर बनानी है तो ये जो थ्री राइट हैंड साइड में जो है ना, इसको लेफ्ट साइड में ले आते हैं। इसको लेफ्ट साइड में जब लेके आओगे तो x square minus five x plus twelve upon x square minus four x plus five के साथ एक माइनस थ्री आ जाएगा लेफ्ट साइड में, ग्रेटर देन जीरो, है ना। राइट साइड में जीरो तो आप ले आए, मगर अभी लेफ्ट साइड में लीनियर फैक्टर्स का लाना बाकी है मेरे दोस्त। तो लेफ्ट साइड में लीनियर फैक्टर्स कैसे आएंगे, आइए जरा क्या करते हैं, यहाँ एलसीएम ले लीजिए पहले, तो x square minus five x plus twelve minus three x square plus twelve x minus fifteen upon x square minus four x plus five greater than zero हो जाएगा, ग्रेटर देन जीरो हो जाएगा, ठीक है। नाउ देखिए ये x square minus three x square जो है ना, इसको लिख दिया माइनस टू एक्स स्क्वायर, ठीक है जी, minus five x plus twelve x, ये हो गया प्लस सेवन एक्स, ठीक है, प्लस ट्वेल्व माइनस फिफ्टीन, ये हो गया minus three, divide by, divide by है x square minus four x plus five greater than zero, ठीक है। अब क्या करते हैं अपन, जो न्यूमरेटर है ना, न्यूमरेटर इसमें से माइनस वन कॉमन लेंगे, माइनस वन कॉमन लेके अगर दोनों तरफ डिवाइड कर दें, कहने का मतलब ये न्यूमरेटर से माइनस वन कॉमन लेके डिवाइड कर दें दोनों तरफ, तो ये हो जाएगा two x square minus seven x plus three upon, upon x square minus four x plus five less than zero. होता क्या है, अगर एक पॉजिटिव नंबर से इनइक्वालिटीज के दोनों तरफ मल्टीप्लाई करते हो तो इनइक्वालिटी का साइन सेम रहता है, मगर एक नेगेटिव नंबर से दोनों तरफ मल्टीप्लाई या फिर डिवाइड करते हो तो दोस्तों साइन ऑफ इनइक्वालिटी बदल जाता है। मैंने बताया था अगर ग्रेटर देन का निशान है तो लेस देन हो गया, क्योंकि मैंने इसको भी माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया और इधर भी माइनस वन से मल्टीप्लाई कर दिया, इधर तो फर्क नहीं पड़ा, जीरो ही रहेगा, मगर इधर माइनस वन से मल्टीप्लाई करके हमको two x square minus seven x plus three मिलेगा, ठीक है। देखिए राइट में जीरो लाने, राइट में जीरो लाने वाली टास्क मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मेरे को जो लेफ्ट हैंड साइड है इसको लीनियर फैक्टर्स की टर्म में लिखना पड़ेगा। अब इसमें लीनियर फैक्टर बनाने हैं तो आप देखिए लीनियर फैक्टर मैं बता दूं आपको, चाहे न्यूमरेटर में हो या डिनोमिनेटर में हो, दोनों चलेगा अपने को। अपने को लेफ्ट हैंड साइड में लीनियर फैक्टर्स चाहे न्यूमरेटर में हो चाहे डिनोमिनेटर में हो, दोनों में चलेगा भाई। तो यहाँ पे एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है, पूरा देश जानता है कि क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के लीनियर फैक्टर्स कैसे बनाए जाएं। यहाँ डिनोमिनेटर में एक क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है तो हम सब लोग, सब देशवासी जानते हैं कि क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के लीनियर फैक्टर्स कैसे बनाए जाते हैं। मिडिल टर्म स्प्लिटिंग से बना सकते हैं, फैक्टराइज कर सकते हैं। तो यार जल्दी से मेरे को ये बताइए कि two x square minus seven x plus three के फैक्टर बनाने तो कैसे बनेंगे।
टू एक्स स्क्वायर जो सेवन एक्स है ना, माइनस सेवन एक्स है, इसको minus six x minus x लिखा, ठीक है। और यहाँ पे देखिए टू एक्स कॉमन लेके एक्स माइनस थ्री हो गया, आगे माइनस वन कॉमन लेके एक्स माइनस थ्री हो गया, और इसके फैक्टर बन गए हैं, यहाँ पे देखिए इसके फैक्टर बन गए, बन गए हैं x minus three into two x minus one, क्या बन गए, x minus three into two x minus one, two x minus one, ठीक है, डिवाइड बाय। इसी तरीके से नीचे जो क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है इसके फैक्टर भी बनाएंगे, तो इसके फैक्टर क्या बनेंगे, इसके बन जाएंगे एक्स स्क्वायर, इसके फैक्टर बनाएंगे तो क्या बनेंगे यार, इसके फैक्टर कैसे बनेंगे, है ना, इसके फैक्टर देखिए पहले इसको यूं का लिख दूं मैं, x square minus four x plus five, ठीक है। इसके फैक्टर आप नहीं बना पाएंगे, है ना, इसके रियल फैक्टर्स नहीं बना पाएंगे। कारण क्या है, ये जो क्वाड्रेटिक है, अच्छा यहाँ पे क्या है लेस देन जीरो, यहाँ पे क्या है लेस देन जीरो। अब देखिए नोटिस करना है, ये जो x square minus four x plus five है ना, ये जो x square minus four x plus five है, इसको थोड़ा नोटिस करते हैं अपन। X square, x square minus four x plus five है ना, इसको नोटिस करते हैं। इसका, इसका देखिए, इसका जो ए है, ए क्या है, इसका ए पॉजिटिव है, इसका ए क्या है, इसका ए पॉजिटिव है, है ना। और इसका डी अगर चेक करें आप, इसका डी चेक करें तो b square, b square minus four a c, इसका जो डी है वो माइनस फोर है, इसका डी कितना है माइनस फोर, डी इसका नेगेटिव है। आप देखें तो डी है इसका नेगेटिव, ये बात समझनी है। यहां पे ये जो क्वाड्रेटिक फंक्शन हमारा है, ये जो क्वाड्रेटिक फंक्शन हमारा है, इस क्वाड्रेटिक फंक्शन में नोटिस कीजिएगा ए इसका पॉजिटिव है और डी इसका नेगेटिव है। अब मुझे आप क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की, क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन के जो ग्राफ मैंने सिखाए थे उस थ्योरी को जरा अपने दिमाग में चलाइए और मुझे बताइए कि जिस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ए पॉजिटिव हो और डी नेगेटिव हो, ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ग्राफ कैसे बनता है। ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ग्राफ जो है ना, ए जो है पॉजिटिव हो और डी नेगेटिव हो, ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ग्राफ ऐसा पैराबोला बनता है जो एक्स एक्सिस से हमेशा ऊपर हो, है ना। क्योंकि डी नेगेटिव है तो इसको कट नहीं करेगा कभी भी। डी नेगेटिव वाले पैराबोला तो एक्स एक्सिस से ऊपर या नीचे होते हैं, मगर इसका ए पॉजिटिव है तो पैराबोला एक्स एक्सिस से ऊपर रहेगा। ये बात नोटिस करनी है, ये बात नोटिस करनी है। तो इसका मतलब आप देख लीजिए, इस पैराबोला को देख के समझ सकते हैं कि जो एफ एक्स है ना, एफ एक्स, इसकी वैल्यू कभी जीरो नहीं हो सकती, हमेशा देखिए पॉजिटिव वाई, इसकी वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही होगी। तो यहाँ पे ये बात समझनी है, एक्स चाहे कुछ भी डाल लीजिए, हर एक्स पे देखिए आप वाई पॉजिटिव है, हर एक्स पे वाई पॉजिटिव है, हर एक्स पे वाई पॉजिटिव है। तो ये जो एक्सप्रेशन है, this expression is ऑलवेज पॉजिटिव. ये एक्सप्रेशन हमेशा ही पॉजिटिव है। तो ये बात समझ में आ गई हमको, ये बात हमको समझ में आ गई कि यहाँ पे ये जो एक्सप्रेशन है ना, ये जो एक्सप्रेशन है ये खास किस्म की एक्सप्रेशन है। This expression is always positive. ये एक्सप्रेशन हमेशा ही, ये एक्सप्रेशन हमेशा ही पॉजिटिव रहने वाली है। तो यार ये कॉन्सेप्ट अपने को समझ में आ जाना चाहिए कि अगर अपने पास, अगर अपने पास एक ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन हो, एक ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन हो जिसका ए, जिसका ए पॉजिटिव हो एंड डी नेगेटिव हो, ए पॉजिटिव हो और डी नेगेटिव हो, then a x square plus b x plus c, a x square plus g x plus c will always be positive for every x belongs to real numbers. ये बात समझनी है अपने को, है ना। ये क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन हमेशा पॉजिटिव होगी हर रियल एक्स के लिए अगर इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का ए पॉजिटिव और डी नेगेटिव हो। तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, very important point, very important point. और आपको बता दूं इसका कन्वर्स भी सही है, है ना। And vice versa is also true, and vice versa is also true, and vice versa is also true. इस स्टेटमेंट का कन्वर्स भी सही है। कन्वर्स क्या होता है, इसको पलट दें स्टेटमेंट को कि यहां मैंने लिखा है ए पॉजिटिव डी नेगेटिव होने पे ये हमेशा पॉजिटिव रहेगी, तो कन्वर्स क्या होगा, ये हमेशा पॉजिटिव अगर है तो ए पॉजिटिव और डी नेगेटिव होगा, है ना। Converse of this statement is also true, ठीक है। और इसी प्रकार से एक और स्टेटमेंट होती है कि अगर किसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन में ए नेगेटिव है, ए नेगेटिव है, डी भी नेगेटिव है, देखिए दोनों ही स्टेटमेंट में डी नेगेटिव की बात हो रही है। ए नेगेटिव और डी नेगेटिव तब होता है जब पैराबोला नीचे बने, है ना, इस प्रकार का यू एक्स एक्सिस के नीचे पैराबोला बने। ए नेगेटिव डी नेगेटिव है, देन, देन जो quadratic expression a x square plus b x plus c है वो हमेशा नेगेटिव होती है, वो हमेशा नेगेटिव होती है for all x belongs to real number, for all x belongs to real number. और इसका, इसका कन्वर्स भी सही होता है, and vice versa is also true. यहां पे क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन की ये दो बातें आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। मैंने लीनियर इनइक्वालिटीज में आपको बता दी, ठीक है जी। मैं क्वेश्चन करवाते करवाते कई बार बहुत इंपॉर्टेंट बातें बता देता हूं, तो यार उनको नोट करके रखना है, है ना। क्वेश्चन करवाते करवाते इतनी इंपॉर्टेंट बातें कई बार बताता हूं मैं इन बातों को सीरियसली अपने नोट्स में नोट करना है, ठीक है। और आई होप आप नोट्स तो बना रहे होगे। अगर आप तमीज से नोट्स बना रहे हो तो at the end of this course आप बड़ा कॉन्फिडेंट महसूस करोगे, ये मेरी बात याद रख लेना आप, ठीक है। खैर चलिए ध्यान दीजिए भाई यहाँ पे एकदम, ठीक है ना, भाई है तुम्हारा, सारी बातें सिखाएगा। देखिए तो यार मैंने इसी थ्योरी का इस्तेमाल किया यहाँ पे। ये ऐसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन है जिसका ए पॉजिटिव है। इस क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन का आप नोट करोगे ना तो ए पॉजिटिव है और डी नेगेटिव है। अब ए पॉजिटिव डी नेगेटिव होने की वजह से ये हो गई ऑलवेज पॉजिटिव, ठीक है। और मैंने कहा था कि ये क्वांटिटी का साइन मालूम होना, उससे दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर सकते हैं या डिवाइड कर सकते हैं। तो अब देखिए, हम चाहते हैं, हम चाहते हैं कि ये कंप्लीट एक्सप्रेशन नेगेटिव हो जाए, और ये हमको मालूम है कि डिनोमिनेटर पॉजिटिव है, डिनोमिनेटर तो पक्का पॉजिटिव है, हर एक्स पे पॉजिटिव है, तो न्यूमरेटर को नेगेटिव होना पड़ेगा। न्यूमरेटर नेगेटिव होगा, डिनोमिनेटर पॉजिटिव होगा, तभी पूरी बात नेगेटिव रह पाएगी, तभी पूरी बात नेगेटिव रह पाएगी। ये तो क्लियर है कि डिनोमिनेटर हमेशा पॉजिटिव है, न्यूमरेटर जो है ना, न्यूमरेटर, न्यूमरेटर जो है, ये देखिए न्यूमरेटर जो है इसको नेगेटिव होना पड़ेगा। अब इसको नेगेटिव होना पड़ेगा, कब होगा ये नेगेटिव? लेफ्ट साइड में देखिए लीनियर फैक्टर आ चुके हैं, राइट में जीरो आ चुकी है। तो अब नंबर लाइन हम ड्रॉ करेंगे, नंबर लाइन ड्रॉ कर लेते हैं। यहां माइनस इन्फिनिटी, यहां इन्फिनिटी, ठीक है। इसके क्रिटिकल पॉइंट्स निकालते हैं। मैंने बताया था हर लीनियर फैक्टर के क्रिटिकल पॉइंट्स होते हैं। इसके क्रिटिकल पॉइंट निकालेंगे तो इसके क्रिटिकल पॉइंट क्या आ जाएगा, x इक्वल टू थ्री आ जाएगा। क्या आ जाएगा? इसका क्रिटिकल पॉइंट आ गया x इक्वल टू थ्री, ठीक है। इसका क्रिटिकल पॉइंट कितना आएगा, ये जीरो होता है x equal to one by two पे, तो एक critical point one by two और एक थ्री, ठीक है। अब मुझे बताएं x equal to one by two and x equal to three answer होगा क्या? नहीं, क्योंकि x इक्वल टू थ्री पे लेफ्ट साइड जीरो हो जाएगी, हमको सिर्फ लेस देन जीरो चाहिए। उसी प्रकार से x equal to one by two भी, अ, इसका, इसका, अ, सॉल्यूशन नहीं होगा क्योंकि वन बाई टू पे लेफ्ट साइड जीरो हो जाएगी, मगर हमको लेस देन जीरो चाहिए। तो x इक्वल टू थ्री और वन बाई टू तो नहीं होंगे। अब थ्री से बड़ी वैल्यू अगर पुट कर दी, यहाँ पे नंबर लाइन तीन पार्ट में डिवाइड हो चुकी है, यहाँ पे देख सकते हैं आप ये तीन पार्ट्स, कौन सा पार्ट आंसर होगा कौन सा नहीं होगा, आइए सोचते हैं। X जब तीन से बड़ा होगा, x जब तीन से बड़ा होगा तो ये देखिए आप तीन से बड़ा होने पे ये भी पॉजिटिव है, ये भी पॉजिटिव है, पूरी एक्सप्रेशन पॉजिटिव हो जाएगी। X तीन से बड़ा होने पे पॉजिटिव होगी, x तीन और वन बाई टू के बीच में रहेगा, वन बाई टू और थ्री के बीच में रहेगा तो ये पॉजिटिव ये नेगेटिव नेगेटिव होगी। वन बाई टू से छोटा x रहेगा तो दोनों नेगेटिव होने से पूरी एक्सप्रेशन पूरी एक्सप्रेशन पॉजिटिव हो जाएगी। तो ये देखिए ऐसा, ऐसा यहाँ पे नोटिस करने को मिल रहा है कि लेफ्ट हैंड साइड तीन से बड़ी पे पॉजिटिव है, वन बाई टू और थ्री के बीच में नेगेटिव है, वन बाई टू से छोटा करने पे पॉजिटिव है। तो यहाँ पे मुझको चाहिए कि लेफ्ट हैंड साइड नेगेटिव कब होगी, तो यार नेगेटिव होगी जब आप x ले लेंगे वन बाय टू से थ्री के बीच में, तो अपना यहाँ पे सोल्यूशन कितना आ गया, अपना सोल्यूशन आ गया x जो है वन बाय टू से थ्री, ठीक है, x वन बाय टू से थ्री के बीच में आप कुछ भी ले लीजिए, वो इस गिवन इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता हुआ पाया जाएगा, इस इनइक्वालिटी को सेटिस्फाई करता हुआ पाया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे, आ, इस इनइक्वालिटी को जब हमने सोल्व किया तो इस इनइक्वालिटी में क्वाड्रेटिक फैक्टर्स इन्वॉल्व थे, ठीक है ना, क्वाड्रेटिक फैक्टर्स इन्वॉल्व थे। मैंने एक क्वाड्रेटिक फैक्टर को यहाँ पे देखिए, एक क्वाड्रेटिक फैक्टर के तो मैंने क्या बना लिए, यहाँ पे मैंने, आ, लीनियर फैक्टर बना लिए, और एक क्वाड्रेटिक फैक्टर के लीनियर फैक्टर नहीं बनाए क्योंकि वो हमेशा पॉजिटिव था, ठीक है। तो जब क्वाड्रेटिक फैक्टर आ जाए, यहाँ पे देखिए इस इनइक्वालिटी में क्वाड्रेटिक फैक्टर इन्वॉल्व है, जब क्वाड्रेटिक फैक्टर आ जाए तो यहाँ पे दो बातें हैं, या तो उसको लीनियर फैक्टर्स में स्प्लिट कर लीजिए, अगर नहीं हो रहा हो तो उस क्वाड्रेटिक फैक्टर के बारे में सोचना पड़ेगा, कहीं वो हमेशा पॉजिटिव या हमेशा नेगेटिव तो नहीं है। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन में देखिए वो इनइक्वालिटी थी, वो इनइक्वालिटी थी जिसमें क्वाड्रेटिक फैक्टर इन्वॉल्व हो, ठीक है ना। तो ये जो इनइक्वालिटी थी, इनइक्वालिटी इन्वॉल्विंग क्वाड्रेटिक फैक्टर थी, ठीक है ना। आप देखिए इस इनइक्वालिटी में क्वाड्रेटिक फैक्टर आए थे, तो इसको मैंने बोल दिया कि ये इनइक्वालिटी ऐसी थी जिसमें क्वाड्रेटिक फैक्टर आए थे, इनइक्वालिटी इन्वॉल्विंग क्वाड्रेटिक फैक्टर, ठीक है। तो यार क्वाड्रेटिक फैक्टर अगर आए तो उसके लीनियर फैक्टर बना लीजिए, नहीं बन रहे हो तो यार उसका डी चेक कीजिए, डी लेस देन जीरो मिल जाता है तो मजा आ जाता है, डी ग्रेटर देन जीरो मिल जाता है फिर, फिर तो फैक्टर बनाने पड़ेंगे उसके, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, नोट करने हैं आपको, बहुत ही शानदार है। आपके सामने एक और इनइक्वालिटी है, <coughs> सॉल्व करनी है अपने को। यहाँ पे देखिए लेफ्ट हैंड साइड में, लेफ्ट हैंड साइड में क्या होने चाहिए, लीनियर फैक्टर्स होने चाहिए। लेफ्ट हैंड साइड में लीनियर फैक्टर्स हैं क्या? ये देखिए जी, ये लीनियर है, लीनियर है, यहाँ पे linear factor x plus two into x plus two लिखा हुआ है ना, दो बार लिखा हुआ है। तो यहाँ पे क्या है, लीनियर फैक्टर्स हैं और कुछ लीनियर फैक्टर रिपीट करके लिखे हैं, ठीक है ना, रिपीटेड लीनियर फैक्टर बोलते हैं इसको, ठीक है। जैसे कि ये जो x प्लस टू का स्क्वायर है ना, x प्लस टू का स्क्वायर, तो इसको अपन लिख सकते हैं x plus two into x plus two, है ना। तो इसको बोलते हैं, ये लीनियर फैक्टर जो है दो बार रिपीट करके लिखा हुआ है, x प्लस टू को दो बार रिपीट करके लिखा हुआ है, x प्लस टू का स्क्वायर, तो इसको बोलते हैं रिपीटेड लीनियर फैक्टर है इसके अंदर। ये two times repeated linear factor है, थ्री टाइम्स, ये four times repeated linear factor यहाँ पे लिखे हुए हैं, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई कि लेफ्ट साइड में लीनियर फैक्टर मौजूद हैं, मगर यहाँ पे कुछ फैक्टर्स रिपीट करके लिखे हुए हैं, ठीक है। तो x प्लस टू का जो स्क्वायर है, ठीक है, इसको बोल सकते हैं two times repeated linear factor, two times Two times repeated linear, two times repeated linear factors, two times repeated linear factors, ठीक है। जैसे x प्लस वन की पावर फोर है, ये four times repeated linear factor है, four times repeated, four times repeated linear factors, four times repeated linear factor. बात समझ में आ रही है? चार बार रिपीटेड लीनियर फैक्टर है ये। तो चलिए लीनियर फैक्टर है, राइट में जीरो है, तो उसके बाद क्या करना है, क्रिटिकल पॉइंट निकालने हैं और उनको नंबर लाइन पे ड्रॉ करना है। अभी कर देते हैं, क्रिटिकल पॉइंट निकालने हैं और नंबर लाइन पे ड्रॉ करना है, ठीक है ना। ये एक्स ही डिनोट करती है वैसे तो, ये इन्फिनिटी वाला एंड है, ये हमारा माइनस इन्फिनिटी वाला एंड है, ठीक है जी, ठीक है। आई होप बात समझ में आ गई होगी कि यहाँ पे जो इनइक्वालिटी है उस इनइक्वालिटी में अपन ने रिपीटेड लीनियर फैक्टर इन्वॉल्व किए हैं, तो ऐसी इनइक्वालिटी भी इजीली सॉल्व हो जाती है, कोई खास बात नहीं है, ठीक है। इसको भी इजीली अपन सॉल्व कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हर लीनियर फैक्टर के क्रिटिकल पॉइंट निकालने होते हैं, तो इसका क्रिटिकल पॉइंट क्या होगा, जीरो, क्योंकि जीरो पे जीरो हो रहा है ये, तो इसका क्रिटिकल पॉइंट जीरो हो गया। इसका कितना है, माइनस सिक्स, इसका माइनस टू, इसका थ्री, ठीक है, minus six, minus two, three, यहाँ पे माइनस टू, यहाँ पे आ गया कहीं माइनस सिक्स, ठीक है। इसका क्रिटिकल पॉइंट है थ्री, तो ये हो गया कहीं यहाँ पे थ्री, इसका फोर, ये हो गया फोर, इसका माइनस वन, तो यहाँ पे आ गया बीच में कहीं पे माइनस वन, ठीक है जी। अब यहाँ पे सबसे पहले तो ये देखना है कि ये जो क्रिटिकल पॉइंट्स हैं क्या ये इनइक्वालिटी के सोल्यूशन में इन्वॉल्व है क्या, इंक्लूड है क्या? तो नहीं यार, क्योंकि x equal to minus six डाल देंगे तो ये जीरो हो जाएगी, जीरो इसको करना नहीं है हमको, ठीक है। तो यहाँ पे कोई भी क्रिटिकल पॉइंट जो है इनइक्वालिटी के सोल्यूशन में इन्वॉल्व नहीं है, ठीक है। अब अगर x की वैल्यू को अपन चार से बड़ा रखेंगे, अच्छा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए ये even times repeated linear factor है ना, ये दो, ये दो even times repeated linear factor है, इनको थोड़ा एक्स्ट्रा यहाँ पे फोकस करते हैं इन पे। इसका क्रिटिकल पॉइंट माइनस वन था, इसका माइनस टू था, तो माइनस वन और माइनस टू वाले जो क्रिटिकल पॉइंट्स है ना, उनको यहाँ पे देखिए, उनको अलग से हाईलाइट कर लिया मैंने, ठीक है। तो चलिए अब सोल्यूशन बताते हैं इनइक्वालिटी के। अगर फोर से बड़े एक्स रखोगे आप, फोर से बड़े एक्स रखोगे आप, फोर से बड़े अगर आप एक्स रखोगे तो यहाँ पे देखिए positive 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 positive, सब कुछ पॉजिटिव हो जाएगा। तो इधर मिलेगा अपने को लेफ्ट साइड का पॉजिटिव साइन, ठीक है, और वो चाहिए भी, तो यार फोर से बड़े अपने सारे एक्स आंसर होंगे, ठीक है।
X की वैल्यू थ्री से फोर के बीच में रखोगे, थ्री से फोर के बीच में रखोगे तो यहाँ पे ये नेगेटिव हो जाएगा फैक्टर, बाकी सब पॉजिटिव रहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये आ जाएगा नेगेटिव, ठीक है, लेफ्ट साइड नेगेटिव हो जाएगी। X जब आप जीरो से थ्री रखोगे, जीरो से थ्री रखोगे तो ये नेगेटिव, ये नेगेटिव, दो नेगेटिव, बाकी सब पॉजिटिव, और नेगेटिव नेगेटिव भी पॉजिटिव हो गया, तो ओवरऑल जो लेफ्ट हैंड साइड है वो क्या रहेगी, पॉजिटिव रहेगी, ठीक है। माइनस वन से जीरो रखोगे, माइनस वन से अगर आप जीरो रखोगे तो, तो यहाँ पे देखिए नेगेटिव ने, तीन नेगेटिव हो गए, तो देखिए यहाँ पे नेगेटिव साइन आ जाएगा, ठीक है। माइनस टू से माइनस वन रखोगे ना, माइनस टू से माइनस वन, तो यहाँ पे देखिए नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ये तो पॉजिटिव होते ही हैं, ये तो, तो पॉजिटिव होते ही हैं, है ना। ये देखिए, ये तो, ये तो, ये तो मतलब नेगेटिव हो ही नहीं सकते ना कभी, ये तो कभी नेगेटिव हो ही नहीं सकते, है ना। ये तो ऑलवेज पॉजिटिव कहानी है, ये तो ऑलवेज पॉजिटिव कहानी है इस केस में, ठीक है, ठीक है ना। इनको और अच्छे से बना देता हूँ, ये लीजिए, ये तो ऑलवेज पॉजिटिव कहानी है, ठीक है। हाँ, तो माइनस टू से माइनस वन में नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, तीन बार नेगेटिव और एक बार पॉजिटिव, तो नेगेटिव रहा है। यहां देखिए पॉजिटिव से नेगेटिव बदला, नेगेटिव से पॉजिटिव बदला, बट पॉजिटिव से नेगेटिव यहां बदलने के बाद फिर यहां नेगेटिव से नेगेटिव ही रहा, बदला नहीं, बदला नहीं है। अब माइनस सिक्स से माइनस टू ले लोगे आप, माइनस सिक्स से माइनस टू ले लोगे तो नेगेटिव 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 और नेगेटिव, अब बदलेगा पॉजिटिव, है ना। अब बदल, यहां पे बदल गया क्या, माइनस सिक्स नहीं, यहां पे भी कहां बदला, माइनस सिक्स से माइनस टू लोगे आप तो ये तो पॉजिटिव रहा, पॉजिटिव नेगेटिव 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 है और एक पॉजिटिव है, तो फिर से क्या रहा, ये ये रहा फिर से नेगेटिव ही रहा, ठीक है। तो यहां पे देखिए ये जो मैंने लाल मार्क किया था ना, इस क्रिटिकल पॉइंट के ऊपर साइन नहीं चेंज हो रहा, इस क्रिटिकल पॉइंट के आजू बाजू भी साइन नहीं चेंज हो रहा। माइनस सिक्स से छोटा करने पे साइन चेंज हो गया, माइनस सिक्स से छोटा करने पे साइन चेंज हो गया, क्योंकि माइनस सिक्स से छोटा कर दिया तो ये नेगेटिव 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 और नेगेटिव सब चारों नेगेटिव होके पॉजिटिव बन जाएंगे, और ये तो हमेशा पॉजिटिव है ही। तो आप यहां पे देखिए, हमको चाहिए था लेफ्ट हैंड साइड पॉजिटिव कब होगा, तो पॉजिटिव कब होगा जब x, देखिए एक तो माइनस सिक्स से छोटा हो, ये बात क्लियर हो गई। एक तो x क्या होना चाहिए, माइनस सिक्स से x होना चाहिए माइनस सिक्स से छोटा, ठीक है। जीरो से थ्री के बीच में होगा तो भी चलेगा, और फोर से बड़ा होगा तो भी हमारी लेफ्ट साइड को क्या करेगा, ये पॉजिटिव करेगा, है ना। ये हमारे सॉल्यूशन हो गए। तो हमारा आंसर आ गया x जो है माइनस इन्फिनिटी से माइनस सिक्स, यूनियन जीरो से थ्री, यूनियन फोर से इन्फिनिटी। क्लियर है जी?
ये हमारा आ गया सोल्यूशन ऑफ दिस इनइक्वालिटी। यहां पे बस नोट करने वाली बात यह है कि इवन टाइम्स रिपीटेड फैक्टर जो है ना, इवन टाइम्स रिपीटेड जो फैक्टर है उसके क्रिटिकल पॉइंट के अबाउट साइन चेंज नहीं होता, ठीक है ना। पहले तो बता दूं इस इनइक्वालिटी में रिपीटेड लीनियर फैक्टर थे। ये है inequality, inequality involving, inequality involving repeated linear factors, inequality involving repeated linear factors, है ना। और यहां पे नोटिस किया है कि odd times repeated linear factor हो उसके अबाउट साइन चेंज होता है, और even times repeated linear factor हो उसके अबाउट साइन चेंज नहीं होता। Odd time repeated linear factor जो है ना, odd time repeated linear factor अगर है, रिपीटेड लीनियर फैक्टर जो है ना, उसका जो क्रिटिकल पॉइंट है उसके अबाउट साइन चेंज होता है, ठीक है ना। About the critical point of, critical point of odd times repeated linear factor sign will change, sign change होगा। And about the critical point, critical point of even times repeated, even times repeated linear factor, repeated linear factor, sign will not change, sign will not change. ये बात अपने को समझनी थी, ठीक है ना, साइन विल नॉट चेंज। तो यहाँ पे इस इंपॉर्टेंट बात को भी अपन मार्क करके चलेंगे, ठीक है, इस वाले इंपॉर्टेंट बात को भी अपन नोट करके चलेंगे, ठीक है जी, ठीक है ना। बेसिक्स एकदम सेम है, प्रोसीजर मैंने बता ही दिया था कल, उसी प्रोसीजर को फॉलो कर रहा हूं। और जो भी ऑब्जर्वेशंस हैं, देखिए ऑब्जर्वेशंस मैं नोटिस करके चल रहा हूं। जितना ज्यादा ऑब्जर्व करोगे आप क्वेश्चन में थ्योरी को, उतना ही क्वेश्चन सॉल्विंग आपकी भन्नाट हो जाएगी और थ्योरी के प्रति जो आपकी अंडरस्टैंडिंग है वो शानदार हो जाएगी, ठीक है। चलिए मूव करते हैं आगे।
तो I hope repeated linear factor वाला खेल समझ में आ गया होगा। यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक फैक्टर मैंने इन्वॉल्व किया था, तो ये क्वाड्रेटिक फैक्टर क्या तमाशा करते हैं ये भी समझ में आ गया होगा, ठीक है। ये मैथ्स की माया है, समझना होगा। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है। यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक फैक्टर्स का इन्वॉल्वमेंट है, है ना। कहा गया है सोल्व कीजिए इनइक्वालिटी को, कर देंगे भैया। यहाँ पे क्वाड्रेटिक फैक्टर्स की इन्वॉल्वमेंट है, क्वाड्रेटिक फैक्टर्स को इन्वॉल्व किया गया है, क्वाड्रेटिक फैक्टर्स को इन्वॉल्व किया गया है। तो आइए जरा ये क्वाड्रेटिक फैक्टर जो है ना, इस क्वाड्रेटिक फैक्टर को देखिए आप। सबसे पहले तो इस क्वाड्रेटिक फैक्टर के फैक्टराइज कर लेते हैं इसको, है ना। इसके फैक्टराइज करना जो है, इसके फैक्टराइजेशन बड़ा सिंपल है। इसका फैक्टराइजेशन कर लिया, ये हो गया x minus two into x minus three, ठीक है जी। अब ये वाला जो क्वाड्रेटिक फैक्टर है ना, एक मिनट के लिए इसको लिख लेते हैं अपन यहां पे, ठीक है, थोड़ा सा खुले खुले में, ठीक है। इस वाले क्वाड्रेटिक फैक्टर को भी लिख लेते हैं, ठीक है, इंटू एक्स, ठीक है जी, greater than equal to zero, है ना। अब यहां पे देखिए, इस क्वाड्रेटिक फैक्टर को ध्यान से देखिए आप, इस क्वाड्रेटिक फैक्टर को ध्यान से देखिए, इस क्वाड्रेटिक फैक्टर का जो ए है वो नेगेटिव है मेरे दोस्तों। ए कितना नेगेटिव, ए बोले तो coefficient of x square, a क्या है नेगेटिव। और इस क्वाड्रेटिक फैक्टर का अगर डी देख लें अपन, डी बोले तो डॉन ऑफ क्वाड्रेटिक, डी क्या होता है डिस्क्रिमिनेंट, डॉन होता है क्वाड्रेटिक का, उससे बहुत चीजें जज की जा सकती हैं। तो डी कितना है, b square minus four a into c. आप डी चेक करेंगे तो डी आ गया, डी आ गया इसका माइनस फिफ्टीन, डी नेगेटिव आ गया है। डी क्या आ गया है, नेगेटिव आ गया है। नोटिस करने वाली बात है, ए जो है नेगेटिव है और डी भी नेगेटिव है। अगर किसी क्वाड्रेटिक एक्सप्रेशन में ए भी नेगेटिव हो और डी भी नेगेटिव हो तो चाहे इसमें कुछ भी एक्स पुट कर लो, ये हर बार आपको नेगेटिव आंसर देगी। इसमें ए नेगेटिव और डी नेगेटिव है, कुछ भी एक्स पुट कर लो, this is always negative for every x belongs to real number. ये बात समझनी है, ये हमेशा नेगेटिव आंसर देगी आपको। और उसी तरीके से इस महारानी की बात करें, इस महारानी की बात करें तो यहां पे आप देखिए ए कितना है, Coefficient of x square one है, ए पॉजिटिव है, नोट करें, इसका डॉन नोट करेंगे, डिस्क्रिमिनेंट नोट करेंगे तो वो हो जाएगा b square minus four a c. इसका डी माइनस थ्री है, आप नोटिस कर लीजिए डी नेगेटिव है, और मैंने बताया था डी नेगेटिव और ए पॉजिटिव हो, ऐसी क्वाड्रेटिक हमेशा हमेशा पॉजिटिव होती है। This is always, this is always positive for every x belongs to real numbers. ये हमेशा पॉजिटिव है हर रियल एक्स के लिए, ठीक है। तो यार एक बात बताइए मेरे को, एक बात बताइए मेरे को, यहाँ पे चीजें, यहाँ पे चीजें लिखी हुई है मल्टीप्लीकेशन में और डिवीजन में। ये नेगेटिव है हमेशा, ये पॉजिटिव है, तो बची हुई क्वांटिटी को किस साइन का होना चाहिए, बची हुई क्वांटिटी को किस साइन का होना चाहिए कि complete quantity, complete quantity positive हो जाए। एक नेगेटिव एक पॉजिटिव है तो इसको नेगेटिव होना चाहिए ताकि नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव और पॉजिटिव डिवाइड बाय पॉजिटिव रह सके। हमें पॉजिटिव करना है, हमें लेफ्ट हैंड साइड को पॉजिटिव करना है। ये नेगेटिव हो गई, ये पॉजिटिव हो गई, बची चीज को नेगेटिव ही होना चाहिए। हमें वो एक्स ढूँढने हैं, हमें वो एक्स ढूँढने हैं जिसपे ये जो क्वांटिटी बच गई है ये क्वांटिटी नेगेटिव हो, क्योंकि ये नेगेटिव हो जाएगी उन एक्स पे, ये है ही नेगेटिव, पॉजिटिव, और ये पॉजिटिव है, ओवरऑल पॉजिटिव हो जाएगी और हमें पॉजिटिव ही करनी है। तो यहाँ पे कुल मिला के मुद्दे की बात यह है कि this quantity, this quantity, this quantity, this quantity must be negative. This quantity has to be negative. इसको नेगेटिव होना चाहिए। हमें वो एक्स चाहिए, हमें वो, हमें इसको नेगेटिव करना पड़ेगा, हमें इसको नेगेटिव करना पड़ेगा, नेगेटिव करना पड़ेगा मेरे दोस्तों, हमें इसको नेगेटिव करना पड़ेगा। अब इसको नेगेटिव करने का क्या मीनिंग है? x minus two into x minus three by x, x minus two, x minus two into X minus three by x, इसको नेगेटिव करना पड़ेगा, इक्वल टू जीरो भी कर सकते हैं, ये देखेंगे जीरो कहाँ हो रही है। और यार अब इसको सेटिस्फाई करने वाले x चाहिए हमको। अब तो देखिए लेफ्ट साइड में लीनियर फैक्टर है, राइट में जीरो है, इजीली, इजीली हम इसके सोल्यूशन बता सकते हैं, इजीली इसके सोल्यूशन बता सकते हैं। जल्दी से मुझे इसके क्रिटिकल पॉइंट निकाल के दिखाइए। देखिए फास्ट तरीके से सोल्व करेंगे। इसके क्रिटिकल पॉइंट क्या होंगे, इस वाले लीनियर फैक्टर का क्रिटिकल पॉइंट कितना है, x इक्वल टू टू, इसका critical point x equal to three है, इसका critical point x equal to zero है। अब बताएं जरा जीरो, टू और थ्री में कोई सोल्यूशन होगा क्या? थ्री सोल्यूशन है जी, x इक्वल टू थ्री मेरा सोल्यूशन है, क्योंकि x equal to three, x equal to three left side को जीरो कर रहा है, x equal to two left side को जीरो कर रहा है, x इक्वल टू टू भी मेरा सोल्यूशन है, x equal to zero denominator को जीरो कर देगा, डिनोमिनेटर को जीरो होना मैथ्स में बहुत बड़ा क्राइम है, धारा तीन सौ दो लग जाएगी, नहीं कर सकते आप। x की वैल्यू तीन से बड़ी रखने पे सब पॉजिटिव है, ओवरऑल पॉजिटिव हो जाएगी। इसके बाद नेगेटिव साइन आएगा, फिर पॉजिटिव, फिर negative, alternate plus minus plus minus sign चलते हैं। हमें चाहिए लेफ्ट साइड नेगेटिव कब हो, तो लेफ्ट साइड नेगेटिव होगी यहां पे, यहां पे लेफ्ट साइड नेगेटिव हो जाएगी, ठीक है, यहां पे लेफ्ट साइड नेगेटिव हो जाएगी इन एक्स पे, और लेफ्ट साइड इन एक्स पे भी नेगेटिव हो जाएगी। तो हमारे ये एक्स आंसर हैं, हमारे ये सारे एक्स आंसर हैं, ये वाले एक्स आंसर हैं, तो हमारे आंसर हैं x epsilon, x belongs to minus infinity से जीरो आप कुछ भी पुट कर दीजिए, माइनस इन्फिनिटी से जीरो कुछ भी पुट कर दीजिए, और क्लोज्ड टू से थ्री आप कुछ भी पुट कर दीजिए, माइनस इन्फिनिटी से जीरो कुछ भी पुट कर दें और क्लोज टू से थ्री आप कुछ भी पुट कर दें, इसके अंदर या फिर इस इनइक्वालिटी के अंदर सेटिस्फाई हो जाएगा, ठीक है। तो यार यहाँ पे देखिए क्वाड्रेटिक फैक्टर इन्वॉल्व थे, यहाँ पे इस क्वाड्रेटिक फैक्टर के, अ, लीनियर फैक्टर कन्वर्ट हो रहे थे, लीनियर फैक्टर बन रहे थे, इनके नहीं बनेंगे, क्यों? क्योंकि इनका डी नेगेटिव है, है ना। दो लीनियर फैक्टर बनने का मतलब है दो रूट्स होना क्वाड्रेटिक इक्वेशन के, है ना। दो रूट्स बोले तो दो रियल रूट्स की बात कर रहा हूं मैं, और अगर डी नेगेटिव हो तो दो रियल रूट्स बन नहीं सकते ना यार, और दो रियल रूट नहीं बन सकते तो रियल लीनियर फैक्टर नहीं बन सकते फिर। समझ में आ रही बात आपको? आई होप बातें आपको सारी समझ में आ रही होंगी, ठीक है। मूव करते हैं आगे और आपके सामने एक और शानदार इनइक्वालिटी है। This is a case of double inequality. यहां पे देखिए ये भी इनइक्वालिटी यहां पे है और यहां पे भी इनइक्वालिटी है, तो ये डबल इनइक्वालिटी का सवाल मैंने तुमको दे दिया। This inequality is a double inequality. इसको देख लो कैसे सॉल्व करते हैं। This is a double inequality, this is a डबल इनइक्वालिटी। यार मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि क्या आपको क्वाड्रेटिक फैक्टर इन्वॉल्व हो इनइक्वालिटी में समझ में आ गया है क्या? क्या रिपीटेड लीनियर फैक्टर इन्वॉल्व हो तो समझ में आ गया है क्या? रिपीटेड लीनियर फैक्टर में ओड टाइम रिपीट हो रहे हो, इवन टाइम रिपीट हो रहे हो, कैसे वो इनइक्वालिटी के साइन पे, कैसे वो एक्सप्रेशन के साइन पे अपना इंपैक्ट डालते हैं, ये बात समझ में आ गई है क्या? और यार एंड में डबल इनइक्वालिटी आपको समझ आ जाए तो मुझे बताना, आपके कमेंट पढ़ के मुझे बात मालूम चलती है कि आपको कितना समझ में आ रहा है, क्या पढ़ना है, आप कौन-कौन पढ़ रहा है, कौन नहीं पढ़ रहा है। बहुत ही शानदार। तो this is a double inequality, ये डबल इनइक्वालिटी का सवाल है, डबल इनइक्वालिटी का सवाल है, सोल्व करते हैं। जब भी डबल इनइक्वालिटी के सवाल को सोल्व करना हो ना, तो इसको दो पार्ट में सोल्व करते हैं। ये अलग से सोल्व करेंगे जी, और ये वाला जो पार्ट है इस तरफ वाला, ये अलग से सोल्व होता है। तो दो अलग-अलग पार्ट्स में इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। इसको कंसिडर कर लीजिए यहां पे, है ना, ये लिख दिया मैंने यहां पे, बात समझ आ रही है, ठीक है ना। इसको दो पार्ट्स में सोल्व करेंगे, इसको सोल्व करना है अपने को, फिर इसको सोल्व करेंगे, ठीक है। यहां पे देखिए, यहां सोल्व कर लेंगे अपन, three x square minus seven x plus eight divide by x square plus one less than equal to two को, ठीक है। ये वाले पार्ट को इधर सॉल्व कर लेंगे, ये वाले पार्ट को इधर सॉल्व कर लेंगे, ठीक है जी। और फिर क्या करेंगे, दोनों का जो कॉमन आंसर होगा, दोनों पार्ट का जो कॉमन आंसर होगा वो अपना आंसर होगा, ठीक है। Common x satisfying these two inequalities will be our answer. Common x satisfying, satisfying these inequalities will be our answer, will be our answer. ये हमारे आंसर होंगे, ठीक है जी। तो आइए इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए वन को इधर लेके जाना पड़ेगा, है ना। तो ये हो गया three x square minus seven x plus eight upon x square plus one. One को जब इधर लेके जाओगे तो माइनस वन हो गया, है ना, ग्रेटर देन जीरो। एलसीएम ले लेते हैं, three x square minus seven x plus eight minus x square minus one upon x square plus one greater than zero, ठीक है। तो three x square minus x square ये हो गया two x square minus seven x plus seven upon x square plus one greater than zero.
ठीक है। अब यार यहाँ पे देखिए ऊपर क्वाड्रेटिक फैक्टर लिखा है, नीचे भी क्वाड्रेटिक फैक्टर लिखा है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बड़े मस्त क्वाड्रेटिक फैक्टर्स लिखे हैं, इनको ऑब्जर्व करते हैं डिटेल में, ध्यान से समझिएगा। Two x square minus seven x, two x square minus seven x plus seven upon x square plus one greater than zero. यहाँ पे, यहाँ पे क्या कीजिएगा, नीचे वाले क्वाड्रेटिक फैक्टर को देख के आपको समझ में आ जाएगा ऑलवेज पॉजिटिव है, ऑलवेज पॉजिटिव है, ठीक है। और ऊपर वाले क्वाड्रेटिक फैक्टर को देखिएगा आप, इसका जो ए है ना, इसका ए, ए पॉजिटिव है, इसका डी चेक करोगे ना अगर आप, तो डी चेक करोगे तो b square minus four a into c, तो ये आ गया आपका माइनस सेवन, ठीक है ना, माइनस सेवन। तो डी इसका नेगेटिव है, और मैंने अभी बताया था ए पॉजिटिव डी नेगेटिव है, तो ये भी ऑलवेज पॉजिटिव है, है ना। मतलब हर एक्स पे, हर एक्स पे न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर पॉजिटिव है। तो कोई आपसे पूछे पूरी चीज कब पॉजिटिव होगी, जी वो तो हर एक्स पे ही पॉजिटिव होगी, क्योंकि न्यूमरेटर भी सब जगह पॉजिटिव है और डिनोमिनेटर भी सब जगह पॉजिटिव है। तो यहां से सोल्व किया तो आंसर आ गया x belongs to real number. यहां का आंसर तो x belongs to real number आ गया, ठीक है। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। टू को इधर लेकर के आए, three x square minus seven x plus eight, two को इधर लेकर के आए तो हो जाएगा minus two x square minus, LCM भी ले लिया मैंने साथ के साथ, ठीक है ना। टू को इधर लाए और एलसीएम भी ले लिया, तो minus two x square minus two, three x square minus two x square हो गया x square, x square minus seven x, eight minus two होता है six, divide by x square plus one less than equal to zero, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये जो न्यूमरेटर है ना, इसके फैक्टर बन जाएंगे, इसके फैक्टर बनाओगे तो हो जाएंगे x minus one into x minus six. तो इसके फैक्टर जब बन गए तो ये हो गए x minus one into x minus six, x minus one into x minus six upon denominator में लिखा है एक्स स्क्वायर प्लस वन, है ना, और ये है less than equal to zero. क्या है? Less than equal to zero. तो यार यहाँ पे नोटिस करने वाली बात है, एक्स स्क्वायर नॉन नेगेटिव होता है, प्लस वन जोड़ोगे तो ये तो ऑलवेज पॉजिटिव हो गया। अब डिनोमिनेटर जो है ना, डिनोमिनेटर तो ऑलवेज पॉजिटिव है, न्यूमरेटर को कैसा होना चाहिए? दिस मस्ट बी नेगेटिव और जीरो, है ना, this must be, this must be negative या तो नेगेटिव हो सकता है या जीरो हो सकता है। जीरो तो इसलिए क्योंकि राइट में जीरो भी अपने को चाहिए है, ठीक है। तो ये नेगेटिव बाय पॉजिटिव होगा तभी तो पूरी चीज नेगेटिव हो पाएगी। तो न्यूमरेटर जो है यहां से समझ में आ गया कि यार न्यूमरेटर जब कभी नेगेटिव होगा या जीरो होगा उस केस में ये इनइक्वालिटी ट्रू हो जाएगी, ठीक है। तो इसको सोल्व करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नंबर लाइन लगानी पड़ेगी। नंबर लाइन पे क्रिटिकल पॉइंट्स, इसका क्रिटिकल पॉइंट वन है, इसका क्रिटिकल पॉइंट सिक्स है, मार्क करना पड़ेगा। अब यहाँ पे देखिए वन हमारा आंसर है, सिक्स हमारा आंसर होगा क्या? यस, वन पे लेफ्ट जीरो हो रहा है, सिक्स पे भी लेफ्ट जीरो हो रहा है। वन जो है हमारा, वन जो है वो हमारा आंसर होगा, ठीक है। सिक्स जो है, सिक्स भी हमारा आंसर होगा, वन हमारा आंसर होगा, सिक्स हमारा आंसर होगा। वन और सिक्स तो हमारे आंसर होंगे, ठीक है। सिक्स से बड़ा एक्स अगर होगा तो लेफ्ट साइड पॉजिटिव रहेगी, वन से छोटा रहेगा तो भी पॉजिटिव रहेगी, वन और सिक्स के बीच में नेगेटिव रहेगी। Positive negative positive alternate sign चलते हैं। अगर यहाँ पे odd times repeated linear factors हो तो बता दिया था मैंने आपको, ठीक है। तो मुझे चाहिए लेफ्ट साइड का नेगेटिव होना, तो वो होगा जब x की वैल्यू वन और सिक्स के बीच में हो, और x की वैल्यू वन और सिक्स भी चलेगी क्योंकि वहां पे लेफ्ट साइड जीरो हो रही है। तो x होगा हमारा क्लोज्ड वन से सिक्स। अब यहां पे देखिए इसको सोल्व करके ये आंसर आया, इसको सोल्व करके ये आंसर आया। इसको बोल देता हूं ये पहली बात है और ये सेकंड स्टेटमेंट है। तो कॉमन x इस इंटरवल में और इस इंटरवल में कॉमन क्या है भाई? यही कॉमन है। वन टू सिक्स यहां पे भी है और यहां ऑल रियल नंबर है तो यहां तो है ही। तो common x in one and two, common x, common x in one and two will be, common x क्या हो जाएंगे? वो हो जाएंगे क्लोज्ड वन से सिक्स, क्लोज्ड वन से सिक्स। बात समझ आ रही है? क्लोज्ड वन से क्लोज्ड सिक्स, ठीक है जी। तो इसका आंसर आ गया। तो हमारी ये जो डबल इनइक्वालिटी है इसको सेटिस्फाई करने वाले जो एक्स थे वो कितने होंगे? क्लोज्ड वन से क्लोज्ड सिक्स। आई होप समझ में आ गया होगा। तो यार डबल इनइक्वालिटी कैसे हैंडल करनी है ये मैंने बता दिया। क्वाड्रेटिक फैक्टर कैसे हम हैंडल करते हैं, रिपीटेड लीनियर फैक्टर कैसे हैंडल करते हैं, सारी बातें समझ में आ गई। और जो मेन कहानी है, मेन जो कहानी है वो समझ में आना बहुत जरूरी है कि ये जो स्टेप्स हैं इनइक्वालिटी सॉल्व करने के, यहाँ पे देखिए ये जो स्टेप्स हैं कि लेफ्ट साइड में लीनियर फैक्टर होना चाहिए, राइट में जीरो होना चाहिए। क्रिटिकल पॉइंट निकालिए हर लीनियर फैक्टर के, नंबर लाइन पे ड्रॉ कीजिए। नंबर लाइन पे ड्रॉ करने के बाद फिर नंबर लाइन को क्रिटिकल पॉइंट्स कई पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, कई पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, हर पार्ट के करस्पॉन्डिंग चेक कीजिए लेफ्ट हैंड साइड का क्या साइन होगा और वो हमारा सोल्यूशन होगा कि नहीं होगा, एंड फिर आंसर लिख दीजिए आप, ठीक है। ये सारी चीजें हम करते हुए आए हैं, आई होप आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी, ठीक है। एक क्वेश्चन मैं होमवर्क में भी दे रहा हूं आपको, यहाँ पे होमवर्क में क्वेश्चन दे रहा हूं, सोल्व करें। सोल्व का मतलब है एक्स फाइंड आउट करना है। ये लीजिए, सोल्व करके बताएं जरा, इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करें, बताएं कि क्या वो एक्स होगा जो इसको सेटिस्फाई कर रहा होगा, ठीक है। इस इनइक्वालिटी को सॉल्व करके कमेंट बॉक्स में अपना आंसर बताएं और नेक्स्ट लेक्चर में जो जो भी लोग सही आंसर बताएंगे, सबसे पहले सही बताएंगे उनका तो मैं नाम इंक्लूड करूंगा ही, कोशिश करूंगा, कोशिश करूंगा कि अगले लेक्चर में जितने भी लोगों ने सही इसका आंसर बताया है, मैं, मैं उन सबको कमेंट्स को क्रॉप करके अप्रिशिएट करूं आप लोगों को, ठीक है। तो नेक्स्ट लेक्चर में मैं इस सवाल को डिस्कस करूंगा, अप्रिशिएट करूंगा आपके कमेंट्स को, अगर आपने ईमानदार कमेंट मुझे चाहिए, है ना। कोशिश करूंगा शुरुआत के सारे कमेंट्स को तो मैं अप्रिशिएट करूं ही, उसके बाद भी अगर मैं कर पाया तो कोशिश करूंगा, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, आज के लिए इतना ही। हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और भाई के साथ मैथ्स पढ़ते रहें। ये कैसी मुस्कान है? मुस्कान होनी चाहिए पैनी और पतली, है ना, पैनी और पतली, ठीक है ना। ये वाली बढ़िया मुस्कान है। आज के लिए इतना ही, फिर मुलाकात होगी अगले लेक्चर में। आई होप इनइक्वालिटीज आपको समझ में आ गया होगा। चलने का समय हो चुका है, बाय बाय।
पढ़ाई करते रहें। All the very best.